नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चित परीचित दोस्त पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहदी महतोपून जानकारियों को ले करके आईए आज हम सभी दालचीनी के और शध्य उपयोगों के भारे में जानते हैं दालचीनी हमारे किचन का एक बहुत ही महतोपून मसाला होती है जो अपनी खुश्बू और स्वाद के लिए जानी जाती है पर क्या आपको पता है कि दालचीनी में ऐसे कई और शध्य गून पाये जाते हैं जो सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं अगर आप नियमित डालचीनी के ड्रिंक का सेवन करते हैं तो इससे हमारे शरीर की कई बीमारियों से बचाव हो सकता है डालचीनी बहुत ही फायदेमंद होता है बस इसके इस्तेमाल पर आपको ध्यान देना होता है कि किस प्रकार से आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए ये ज़ादा लापकारी साबिद होगी आज हम आपको बताने जा रहे हैं डालचिनी के ड्रिंक को बनाने की विध्य और इसे पीने के फायदों के बारे में इसे बनाने के लिए सबसे पहले डालचीनी को पीस लीजिए इसे पानी में मिला दीजिए पीसने के बाद आपको करना क्या है कि सबसे पहले आप डालचीनी को पीस लीजिए इसके बाद इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उपर से थोड़ा सा इसमें शहद मिल करके तब इसका सेवन कीजिये आपको लाब होगा डालचीनी से बने ड्रिंक में भरपूर मातरा में एंटी बैक्टिरियल गून मौजूद होते हैं जो हमारी स्कीन में चमक लाने का काम करते हैं साथ ही कई स्कीन प्रोब्लेम्स को भी दूर करते हैं अगर आपको किसी भी प् डालचीनी का ड्रिंक बहुत ही फैदे मंद होता है इसमें भरपूर मातरा में फाइवर मौजूद होता है जो पेट की कई बिमारियों से बचा का रखता है आपको नियमित रूप से डालचीनी का ड्रिंक पीने से कोलेस्ट्रोल लेवल कंट्रोल में रहता है जिससे कि हार् को रहत दिलाता है रोजाना इस ड्रिंक का सेवन करने से जोडों के दर्द से भी रहत मिलती है डिनमार्क के एक शोध में डालचीनी और शहद लेने वाले 200 लोगों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जिन बातों ने डॉक्टर्स को भी हैरान कर दिया जाननी के ल प्रियोग कैंसर को भी नियंत्रित कर सकता है दोस्तों अगर आप कैंसर को नियंत्रण में रखना चाहते हैं तो आप डालचीनी का प्रियोग करें आपको बिहुद ज्यादा लाव होगा वैग्यानिकोंने अमाशए के कैंसर और हड़ी के बढ़ जाने की स्थिति में और शहद को लाबदायक बताया है एक माह तक गर्म पानी में दालचीनी पाउडर और शहद का सेवन करना बेहद फायदे मंद होता है यह रोग प्रती रोधक शमता बढ़ाने में मदद करता है जिससे शरीर बिमारियों से लड़ सकता है अगर आपके शरीर की रोग प्रती र विमारी से जल्दी ग्रशित नहीं होंगे हिरदय को स्वस्त बनाए रखने और हिरदय रोगों पर नियंतरन रखने में दालचीनी सहायक होती है क्योंकि यह हिरदय के धमनियों में कोलेस्टरोल को जमने से रोकती है प्रती दिन शहद और दालचीनी का गर्म पानी के साथ हार्ट अटेक की संभावना कम हो जाती है मुटापी के लिए दालचीनी का सेवन एक राम बानु पाय है यह शरीर में कोलिस्ट्रोल को कम करती है जिससे मुटापा नहीं बढ़ता है इसके लिए दालचीनी की चाय बहुत ही फायदे मंद होती है एक चमच दालचीनी पावडर को एक गलास जल में उबाल कर आच से उतार लें इसके बाद उसमें दो बड़े चमच शहद मिला कर सुबह नाश्ता करने से आधा घंटा पहले पिएं रात को सोने से पहले भी इसका सेवन करना दुगना फायदे मंद होता है और अतिरिक्त चर्वी धिरे धिरे समाप्त हो जाती है जोणों में दर्द होने पर दालचीनी का प्रियोग आपको रहत देता है इसके लिए प्रती दिन दालचीनी का गर्म पानी में सेवन तो लाफ प्रद है ही इसके अलावा इस हलके गर्म पानी की दर्द वाले अस्थान पर मालिश करने से भी इसके पानी को एक सब्ताह तक पीने से संधिवात के दर्द से निजात मिल जाती है। और एक महिने तक इसका सेवन करने से चलने फिरने में औसमर्थ लोग भी चलने में सक्षम हो जाते हैं अर्थराइटिस के दर्द में भी दालचीनी काफी फायदे मंद सावित होती है सरदिक खासी या गले की तकलिफों में दालचीनी बेहद अस्थर कारक्त दवा है इसे पीस कर एक चमच शहद के साथ एक चुटकी मातरा में खाने से जो काम में लाव मिलता है आप गर्म या गुनगुने पानी में दालचीनी के पाउडर को शहद के साथ मिला कर पी सकते हैं दालचीनी के पाउडर को PC होई काली मिर्च के साथ सेवन करने से भी रहत मिलती है इससे पुराने कप में भी रहत मिलेगी आप सभी को तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए जो और शद हिलाए थे वो दालचीनी थी अगर इसको आप ड्रिंक के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो आप किन किन वीमारियों से किस किस प्रकार से दालचीनी का प्रयोक करके बच सकते हैं इसी से और आज का हमारा ये वाइस ओवर था आप सभी के लिए अगले अंक में हम आप सभी से जुडेंगे कुछ एक और बेहद हैं महत पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों